हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार success knowledge youtube channel पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं pnp ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि। pnp ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि आप चुटकियों में लिख पाएंगे। इस video को देखने के बाद आप pnp ट्रांजिस्टर कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे। मैं आपको बताऊंगा इसका प्रतीक चिन्ह क्या होता है pnp ट्रांजिस्टर का, और pnp ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि कैसे लिखते हैं, रचना इसकी क्या, कैसे पूरा चित्र कैसे बनाते हैं। तो इस video को सबसे पहले यार आपका कार्य बनता है कि आप मेरे थोड़ी सी मदद कर सकते हैं, इस video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं, ताकि जो आपके और भी फ्रेंड हैं वो हमारे साथ जुड़ सकें और पढ़ाने का आनंद बदल सके। तो यार सबसे पहले इस video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, आपका एक वर्क यही बनता है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने क्या जा रहा हूँ pnp ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि। हेलो साथियों, तो आज यहाँ पे मैं pnp ट्रांजिस्टर को फुल डिस्कस करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहली बात इसमें ये आती है, देखिए यहाँ पे मैंने pnp ट्रांजिस्टर का चित्र बना दिया है। इसे मैंने पहले इसलिए बना दिया है ताकि आपको मैं समझा सकूं और ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना करूं। तो यहाँ पे देखिए मैं pnp ट्रांजिस्टर बना दिया है। तो pnp ट्रांजिस्टर में मैंने बनाया क्या है, ख़ास बात क्या है वो समझ लीजिए। तो यहाँ पे pnp ट्रांजिस्टर में जो एन पर होते हैं, एन में एन का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन। एन का मीन्स क्या होता है, इलेक्ट्रॉन, आप जानते हैं। और जब एन का मीन्स इलेक्ट्रॉन होगा, इसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं या फिर कोटर होते हैं, तो पी क्षेत्र में हमारे, एन क्षेत्र में हमारे इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि N number, number means electron, इसे आप बहुत जगह पढ़े होंगे कि एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। और पी क्या है, पी में हमारे होते हैं कोटर, पी में क्या होते हैं हमारे कोटर। तो अब यहाँ पे आपको बात है कि ये ना समझ में आ रही होगी कि पी एन पी, तो मैंने पी क्षेत्र में कोटर भी दिखाए हैं इस वाले में और इलेक्ट्रॉन भी दिखाए हैं। और यहाँ पे मैंने आपको बताया कि एन पर ओनली ओनली क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने कुछ कोटर भी दिखाए हैं। तो सबसे पहली बात मैं ये आपको ये क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पर मैंने ऐसा क्यों दिखाया है। फिर इसके बाद मैं आपको सारी बातें डिस्कस करूँगा आपके साथ। बस आप video को अंत तक देखना है और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है ताकि और भी दोस्त आपके साथ जुड़ सकें। तो यहाँ पे सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे जैसे पी क्षेत्र में पूरे के पूरे क्या होते हैं, कोटर होते हैं, और यहाँ पे पूरे के पूरे क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अब इनका वर्क क्या होता है, ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये उत्सर्जक, यानी ये उत्सर्जक है हमारा, ये आधार है बीच का और ये संग्राहक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो आधार में जो इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं वह उत्सर्जक की ओर चलते हैं। किसकी ओर, उत्सर्जक की ओर चलते हैं। और जो पी, पी क्षेत्र में कोटर होते हैं वह इधर इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रॉनों की ओर चलते हैं। तो जो ये इधर के कोटर जाते हैं वो कुछ इधर रुक जाते हैं, दो परसेंट मैं आपको अभी समझाऊंगा। तो वही ये जो दिखाए गए हैं इलेक्ट्रॉन, तो वो इसके इलेक्ट्रॉन है और ये कोटर हैं जो तो उधर की ओर जा रहे हैं। मतलब ये देखिए ये कोटर इधर से इधर की ओर जा रहे हैं और ये इलेक्ट्रॉन इधर से जो आए हुए हैं वो आए वाले जो इधर से इधर आए हैं वो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दिखाए गए हैं। परंतु पी क्षेत्र में क्या होते हैं, होल होते हैं, कोटर होते हैं, और एन क्षेत्र में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। इतनी सी बात क्लियर हो गई। यहाँ पे मैंने दो की देखिए दोस्तों दो बैटरियां बना दी है, क्यों, क्योंकि मैंने आपको बताया था पी एन संधि डायोड और पीएन संधि डायोड क्या होता है, यहाँ पे मैंने पीएन संधि और एनपी संधि दो डायोड हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो बैटरी लगा दी है। अब इसके बाद आपको करना क्या है मैं बता देता हूँ। इसकी आपको थ्योरी लिखना है, तो इसकी थ्योरी में क्रियाविधि में आप क्या लिखेंगे, तो सबसे पहले आप इसमें क्या देख रहे हैं, पीएन संधि डायोड, ये आधार और उत्सर्जक। तो सबसे पहले आप इसमें लिखेंगे, इसमें आधार और उत्सर्जक यानी पीएन को बैटरी के अग्रदिशिक क्या किया गया है, अग्रदिशिक तथा एनपी, एनपी यानी आधार और संग्राहक को पश्च अभिनत दिखाया गया है। क्या किया गया है, पश्च अभिनत दिखाया गया है। अब बात आती है ये अग्र अभिनत क्या होता है और ये पश्च अभिनत क्या होता है। तो ये अग्र अभिनत ये होता है, अग्र अभिनत में होता क्या है कि जब बैटरी के को पी को बैटरी के धन सिरे से और एन को बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ देते हैं, उस समय जो हमारी सर्किट होती है वह अग्रदिशिक होती है। अग्रदिशिक का मतलब उसमें वैद्युत धारा प्रवाहित होती है, परंतु अगर हम इसको माइनस से जोड़ देते हैं, देखिए यहाँ पर पी माइनस से जुड़ा हुआ है और ये एन पॉजिटिव से जुड़ा हुआ है, इस हालत में हमारी वैद्युत धारा आगे प्रवेश नहीं करती। तो अब हम बात आती है इसकी क्रियाविधि हम कैसे लिखेंगे। उम्मीद करता हूँ यह सारा चित्र आप समझ गए होंगे। ये आपका उत्सर्जक होता है, ये आधार होता है और ये क्या होता है आपका संग्राहक होता है। pnp यानी कि pnp ट्रांजिस्टर है। पी में क्या होते हैं आपके, पी में आपके कोटर होते हैं और एन में इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब बात आती है इनको लिखना कैसे है, तो सबसे पहले आप लिखेंगे इसमें उत्सर्जक और आधार, इस किसमें, इसमें उत्सर्जक और आधार, ये उत्सर्जक है और ये आधार है। इसमें उत्सर्जक और आधार पीएन को, यहाँ पर आप लिखेंगे पीएन को, मैं आपको बाद में लिख के सारी बातें दिखा दूंगा, पहले आप इस चित्र को समझ लीजिए, फिर मैं आपको लिख दूंगा तो आप तुरंत से समझ जाएंगे। तो इस पीएन को क्या करते हैं हम लोग, पीएन को अग्रदिशिक तथा आधार और संग्राहक एनपी को पश्च दिशिक दिखाया जाता है। क्या किया जाता है, पीएन संधि, पीएन संधि डायोड यानी पीएन को उत्सर्जक पहले लिख देंगे आप, इसमें उत्सर्जक और आधार पीएन को अग्रदिशिक तथा एनपी आधार और संग्राहक को पश्च दिशिक दिखाया गया है। परंतु पश्च दिशिक से अग्रदिशिक अत्यधिक शक्तिशाली होता है। क्या होता है, अत्यधिक शक्तिशाली माना जाता है। इसी के कारण अत्यधिक शक्तिशाली होने के कारण पी में उपस्थित जो कोटर होते हैं वह एन एन यानी आधार की ओर चलना प्रारंभ करते हैं और आधार में उपस्थित इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक की ओर यानी पी क्षेत्र की ओर आना प्रारंभ करते हैं। तो आधार बहुत पतला होता है, इस पतले होने के कारण जितने भी ये कोटर जाते हैं इधर से, तो ये वाले जो कोटर होते हैं तो ये पी क्षेत्र में लगभग अट्ठानवे परसेंट, कितने परसेंट दोस्तों, लगभग अट्ठानवे परसेंट जो कोटर होते हैं वह पार हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, ये आधार जो बेस होता है बहुत पतला होता है, इसलिए ये अट्ठानवे परसेंट लगभग पी क्षेत्र में पहुंच जाते हैं इस एन क्षेत्र को क्रॉस करके, क्योंकि ये आधार बहुत पतला होता है। और जो बाकी दो परसेंट बचते हैं, क्योंकि सौ परसेंट पूरे होंगे, यहाँ से सौ परसेंट जब चलेंगे तो आधार बहुत पतला होने के कारण ये कुछ एन क्षेत्र में प्रवेश कर जाएंगे। कहाँ पे प्रवेश कर जाएंगे, एन क्षेत्र में प्रवेश कर जाएंगे। जब ये एन क्षेत्र में प्रवेश कर जाएंगे तो होगा क्या, ये बात समझ लीजिए आप। इसके बाद होगा ये कि जब ये एन क्षेत्र में प्रवेश कर जाते हैं तो अब ये मान लीजिए यहाँ पे एन क्षेत्र में प्रवेश कर गए। अब ये एन क्षेत्र में जब प्रवेश कर जाएंगे तो ये दो परसेंट यहाँ पे बचेंगे, तो जो दो परसेंट यहाँ पे कोटर बचेंगे और यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन रहेंगे उन इलेक्ट्रॉनों से संयोग होगा। जब ये संयोग होगा तो जैसे ही इनसे संयोग होगा तो बैटरी के वी ई बी के माइनस सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा और वह इलेक्ट्रॉन निकल कर कहाँ पहुँच जाएगा, बैटरी के एन सिरे पर कहाँ पहुँच जाएगा, एन क्षेत्र में पहुँच जाएगा। जैसे ही यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन पहुँचेगा तो तुरंत इस बैटरी के धन सिरे से भी एक इलेक्ट्रॉन निकल आएगा और वो इलेक्ट्रॉन यहाँ बैटरी ई वी से उत्सर्जक में पहुँच जाएगा। जैसे ही यहाँ उत्सर्जक में एक इलेक्ट्रॉन पहुंचेगा तुरंत यहाँ इसी उत्सर्जक में एक कोटर उत्पन्न हो जाएगा और जो कोटर उत्पन्न होगा वह फिर एन क्षेत्र की ओर चलना प्रारंभ कर देगा। इसके बाद जो भी यहाँ पर कोटर आ जाते हैं वो यहाँ इधर आकर इस सिक में आकर उदासीन हो जाते हैं। इस तरह से क्या होता है, इसमें वैद्युत धारा प्रवाहित होती रहती है और इसमें पश्च दिशिक हो जाता है, इसीलिए इसमें वैद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। अब मैं आपको लिखना कैसे है वो बता देता हूँ। अभी तो मैंने आपको ओरली समझा दिया, आप समझ चुके होंगे, लेकिन कि कैसे कैसे इसकी डेफिनेशन हमें लिखना है। तो इसमें यहाँ पे आपको बस इतना लिखना है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इधर आधार, इसमें आधार और उत्सर्जक पीएन को अग्रदिशिक तथा आधार संग्राहक एनपी को पश्च दिशिक दिखाया गया है। यह पश्च दिशिक, यह अग्रदिशिक पश्च दिशिक की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली होता है, इसलिए पी पर उप-, उपस्थित कोटर एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉनों की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं और एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक की ओर यानी पी क्षेत्र की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं। ये उत्सर्जक और आधार का प्रयोग करें आप, लिखेंगे आप उत्सर्जक में उपस्थित कोटर आधार की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं तथा आधार में उपस्थित इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जक की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं। क्या कहेंगे आप, उत्सर्जक में उपस्थित कोटर आधार की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं और आधार में उपस्थित इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं। आधार बहुत पतला होने के कारण अंठानवे परसेंट कोटर इस संग्राहक में प्रवेश कर जाते हैं, परंतु दो, दो परसेंट इसी आधार में रुक जाते हैं और दो परसेंट जो बचे हुए कोटर होते हैं वह इन क्षेत्र में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों से संयोग करते हैं। जैसे ही वे संयोग करते हैं तो बैटरी वीईबी के ऋण सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर आधार में प्रवेश कर जाता है। जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन आधार में प्रवेश करता है तो बैटरी वीईबी के धन सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर उत्सर्जक में प्रवेश कर जाता है। जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक में पहुंचता है तो ये उत्सर्जक से तुरंत एक कोटर उत्पन्न हो जाता है जो कि आधार की ओर चलना प्रारंभ कर देता है। इसके बाद जो संग्राहक में जो संग्राहक में कोटर पहुंच जाते हैं लगभग अट्ठानवे परसेंट को कोटर वह बिंदु सी पर आकर उदासीन हो जाते हैं। इस प्रकार पीएन क्षेत्र में वैद्युत धारा प्रवाहित होती रहती है और एनपी क्षेत्र में वैद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। मैं आपको बता दूं, ये जो इलेक्ट्रॉन और कोटर होते हैं ये रणछोड़ दास होते हैं। क्या होते हैं? रणछोड़ दास होते हैं। मतलब मेरे कहने का ये है कि जैसे कि यहाँ पे एन इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे क्या है, कोटर है। तो ये कोटर इधर से इधर चलना प्रारंभ करते हैं और ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आना प्रारंभ करते हैं। तो अब होता क्या है कि ये जब आपस में ये, ये आधार जो है ये बहुत पतला होता है तो जितने भी यहाँ के कोटर होते हैं वो इधर इस वाले संग्राहक में पहुँच जाते हैं, परंतु दो परसेंट इधर बचते हैं। तो जब ये तुरंत संयोग करते हैं तो इधर से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और तुरंत इधर पहुँच जाता है। और जैसे ही इधर पहुँचता है, देखो रणछोड़ दास मैंने इसे क्यों कहा, क्योंकि यहाँ से जैसे ही एक माइनस का ऐसे निकलेगा, एक इधर प्रवेश कर जाएगा, तुरंत इस प्लस से निकलेगा। जैसे ही यहाँ पहुँचेगा तो दूसरा यहाँ इस यहाँ इस प्लस से निकल आएगा। जैसे ही एक माइनस सिरे से निकल कर एक इलेक्ट्रॉन एन क्षेत्र में पहुँचेगा, पहुँचते ही धन सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकल कर तुरंत इधर आ जाएगा और जैसे ही इधर पहुंचेगा तुरंत एक इधर कोटर उत्पन्न हो जाएगा। वह कोटर फिर इसी तरफ चलना प्रारंभ कर देगा और फिर क्या होगा, फिर जैसे ही चलना प्रारंभ कर देगा तो फिर इधर चले जाएंगे कोटर और इस पर जो बचेंगे वो संयोग करके करेंगे। जैसे ही संयोग करेंगे तो फिर इस माइनस सिरे से क्या निकलेगा, एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन निकलकर इधर आधार में आएगा, तुरंत एक बैटरी के धन सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर उत्सर्जक में आ जाएगा और जैसे ही उत्सर्जक में एक इलेक्ट्रॉन पहुंचेगा तुरंत उत्सर्जक में एक कोटर उत्पन्न हो जाएगा और जैसे ही कोटर उत्पन्न हो जाएगा तो यही क्रिया करता रहेगा। इसी क्रिया करने के दौरान इस उत्सर्जक और आधार में वैद्युत धारा प्रवाहित होती रहती है, परंतु जो कोटर संग्राहक में पहुंच जाते हैं वह वैद्युत वह बिंदु सी पर आकर उदासीन हो जाते हैं। इसलिए क्या होता है, इसलिए pnp पर वैद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये टॉपिक आप समझ चुके होंगे। ये टॉपिक दोस्तों मैं आपको इधर से कहीं से एक बुक उठा के दिखा देता हूं, क्योंकि ये लिखना इतना पॉसिबल नहीं है। मैं आपको यहीं पे समझा देता हूं एक बार लिखना कैसे है। आप यही लिखेंगे, यही लिखेंगे pnp ट्रांजिस्टर में सीधे सीधे स्टार्ट करेंगे जब लिखना क्रियाविधि तो लिखेंगे pnp ट्रांजिस्टर में उत्सर्जक तथा आधार अग्रदिशिक। क्यों अग्रदिशिक है, क्योंकि आपने देख लिया कि इसकी क्रियाविधि में इसी में वैद्युत धारा प्रवाहित होती है, इसमें वैद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, तो इसे आप लिख देंगे उत्सर्जक और आधार यानी पीएन, पीएन को अग्रदिशिक तथा आधार और संग्राहक एनपी को पश्चदिशिक पश्च दिशिक दिखाया जाता है। फिर इसके बाद लिखेंगे अग्रदिशिक पश्च दिशिक की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली होता है, इसलिए पी क्षेत्र यानी कि उत्सर्जक में उपस्थित कोटर एन एन यानी आधार के इलेक्ट्रॉनों की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं और आधार में उपस्थित इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक की ओर चलना प्रारंभ कर देते हैं। आधार बहुत पतला होने के कारण आधार बहुत पतला होने के कारण लगभग अट्ठानवे परसेंट कोटर संग्राहक में प्रवेश कर जाते हैं। बचे हुए दो परसेंट कोटर एन क्षेत्र में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों से संयोग करते हैं। यह संयोग करते ही एक अग्र यह संयोग करते ही बैटरी के वी ई बी सिरे के माइनस सिरे से, बैटरी वी ई बी के माइनस सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर आधार में प्रवेश कर जाता है। जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन आधार में पहुंचता है तो तुरंत बैटरी वी ई बी के धन सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर बैटरी ये उत्सर्जक में प्रवेश कर जाता है। जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक में पहुंचता है तुरंत एक उत्सर्जक से क्या एक, एक कोटर उत्पन्न हो जाता है और कोटर फिर से चलता रहता है। यही प्रक्रिया इसमें बार बार होती रहती है। और आगे लिखेंगे संग्राहक में जो कोटर अट्ठानवे परसेंट पहुँच जाते हैं वह वैद्युत वह सी पर आकर उदासीन हो जाते हैं। तो उम्मीद करूँगा दोस्तों कि इसमें क्या लिखना है आप समझ चुके होंगे। मैंने चित्र के माध्यम से बहुत अच्छे से आपको समझा दिया है, आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार इसको मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, शायद आप ना समझे हो तो समझ जाए। मैं इसको बताऊंगा कि कैसे आपको लिखना है। सबसे पहले आपको लिखना है दोस्तों कि उत्सर्जक और आधार क्या है, अग्रदिशिक और आधार और संग्राहक को पश्चिदिशिक कहा जाता है। आप लिखना चाहते हैं तो लिखें कि ये अग्रदिशिक अधिक शक्तिशाली होता है पश्चिदिशिक की अपेक्षा। फिर आप लिखेंगे उत्सर्जक जो होते हैं, उत्सर्जक में कोटर वह इलेक्ट्रॉन आधार की ओर चलते हैं और आधार में उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वह कोटर उत्सर्जक की ओर चलते हैं। तो अब होता क्या है कि ये आधार पतला होने के कारण जितने भी ये कोटर इधर आते हैं तो वह सारे के सारे अट्ठानवे परसेंट संग्राहक में पहुंच जाते हैं, परंतु दो परसेंट यहाँ पे बचते हैं इस, इस एन क्षेत्र पर यानी आधार पर। तो इस दो परसेंट ये इस इन, इनसे इनमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं इनसे संयोग करते हैं। जैसे ही इनका संयोग होता है तो बैटरी वी ई बी के माइनस सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और वह आधार में प्रवेश कर जाता है। आधार में जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन इधर से बाहर ही पहुंचता है तो ये बैटरी तुरंत फिर धन सिरे से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर इधर उत्सर्जक में एक इलेक्ट्रॉन पहुंच जाता है। इधर से जब एक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक में पहुंच जाता है तो होता क्या है, जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक में पहुंचता है तो उत्सर्जक में तुरंत कोई इलेक्ट्रॉन जैसे ही आता है तो एक कोटर उत्पन्न हो जाता है, तो वह कोटर फिर आधार की ओर चलना प्रारंभ कर देता है। तो यही प्रक्रिया इधर होती रहती है और क्या होता है, वैद्युत धारा प्रवाहित होती रहती है। जो भी संग्राहक में जितने भी अट्ठानवे परसेंट कोटर पहुंच जाते हैं वह सी पर, सी बिंदु पर आकर क्या हो जाते हैं, उदासीन हो जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये एक टॉपिक आपके समझ में आया होगा। और यदि आप इसकी क्रिया भी देखना चाहते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूं। एक रजिस्टर, रफ रजिस्टर पर लिखी रखी हुई है, मैं उसे ढूंढता हूं फिर दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों इसकी पीडीएफ लिंक ना मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप पढ़ पाएंगे। इसकी पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहां से इसे डाउनलोड करके पढ़ लेना। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।